आप चाहते हो कि आपकी skin permanent white, bright, spotless हो, आपके चेहरे पे एक चमक हमेशा बनी रहे और आपके चेहरे पे कोई दाग धब्बे ना हो, तो आज मैं आपको बताऊंगी चावल के आटे का एक ऐसा face pack, इसमें सिर्फ दो चीज़ें ऐड करनी है जो तुरंत ही आपके चेहरे पर असर दिखाएगा और आपकी स्किन को परमानेंट वाइट कर देगा, ब्राइट कर देगा।
Hello friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज फिर आप लोग के लिए एक हाई रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर के आई हूँ और इस टॉपिक पे मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे, दी प्लीज़ बताइए चावल के आटे से एक ऐसा face pack जो हमारे स्किन को परमानेंट वाइट कर दे, स्किन को स्किन को वाइट ब्राइट स्पॉटलेस बनाए। तो आप सभी को बहुत अच्छे से पता है जो चावल का आटा होता है हमारी स्किन को वाइट करता है, ब्राइट करता है, tight करता है। तो आज आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी रेमेडी चावल के आटे के साथ शेयर कर रही हूँ। सिर्फ आपको उसमें दो चीज़ें ऐड करनी है। आपने इस दो चीज़ों को ऐड करके लगाना शुरू कर दिया आज से ही, तो आपके यहाँ शादी है या आपकी शादी है तो आपका कलर फेयर हो जाएगा और आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम चली जाएगी। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए देख लीजिए इस face pack को कैसे बनाना है। ये देखो मैंने बना के रख लिया है और ये सुबह सुबह का टाइम है और मैं चली हूँ लगाने। अभी मैंने नहाया भी नहीं है, तो आप इसे सुबह भी लगा सकते हो, जब भी आपको टाइम मिले तब आप इसे लगा सकते हो। बस ये बात रखना, इसे बना के आपको स्टोर नहीं करना, जैसे बनाओ वैसे लगाओ, क्योंकि जो चीज़ें फ्रेश फ्रेश आप लगाते हो ना वो ज़्यादा असर करती है। और ये छोटे बच्चों के ऊपर ना अप्लाई कीजिएगा। अगर आप छोटे बच्चों के ऊपर अप्लाई कर रहे हो तो आपको मार्केट का चावल का आटा लेना होगा, बिल्कुल फाइन सा पाउडर लेना होगा, ठीक है। तो तो चलिए देख लीजिए इस रेमेडी को बनाना कैसे है और वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो, मेरे वीडियो आपको बहुत बहुत अच्छे लगते हैं, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे मैं कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे।
तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं आज राइस का ऐसा face pack जिसमें सिर्फ दो चीज़ ऐड करनी है। तो पहले आपको बता दूं, जो चीज़ें मैं ऐड करूंगी आपको वही चीज़ें ऐड करनी है। अगर आप चाहते हो कि आपके चेहरे पर तुरंत ही निखार आए, आपकी स्किन हमेशा के लिए ग्लो करे, हमेशा आप चमकते रहो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको चावल का आटा लेना है, घर का भी ले सकते हो, फाइन सा पाउडर होना। मार्केट का लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा क्योंकि इस face pack को आप डेली यूज कर सकते हो। घर का होगा तो हल्का सा छोटे छोटे दाने होते हैं, अच्छे से पाउडर बन नहीं पाता है। तो रोज़ाना हमें स्क्रब तो करना नहीं चाहिए फेस पे क्योंकि हमारी स्किन डैमेज हो जाती है, ठीक है। तो ये मैंने घर का लिया है क्योंकि मैं इसे वीक में थ्री बार करती हूँ। अगर मैं घर का यूज करती हूँ तो आज मुझे स्क्रब भी करना था, इसलिए मैं घर का राइस ले रही हूँ, चावल का आटा ले रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने वन स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। अब यहाँ मैं बता रही हूँ जो आपकी स्किन पे तुरंत ही असर दिखाएगा, आपकी स्किन को परमानेंट वाइट करेगा, उसके लिए आपको लेना है ये चावल का माड़ है, मतलब चावल का पानी, और ये आपकी स्किन को वाइट ब्राइट स्पॉटलेस बनाता है। कोरियन ब्यूटी में ना ज़्यादातर इसी पानी का यूज करते हैं अपनी स्किन को वाइट ब्राइट, और उनकी स्किन ग्लास स्किन की तरह चमकती रहती है, आपने देखा ही होगा। तो अगर आप चाहते हो कि शादी वाले दिन आपके चेहरे पे एक अलग सी चमक बनी रहे, हमेशा आपकी स्किन ग्लो करती रहे, तो आपको यही माड़ लेना है। इसे बनाना कैसे अपनी मम्मी से आप पता करना है। अगर आपकी मम्मी कभी भगोने में चावल बनाती होगी ना, तो चलो मैं बता दूं जो नहीं बनाते हैं, किचन का काम नहीं करते हैं, इसे बनाना कैसे है, तो इसे बनाते कैसे हैं। तब तक मैं मिक्स कर रही हूँ और आप देख लो इसे बनाते कैसे हैं।
जब भी आपको ये माड़ चाहिए, ये पानी चाहिए, तो आपको भगोने में चावल पकाना है जैसे ही, और दो तीन उबाल आएगा, जब आपको ये पानी गाढ़ा सा लगेगा ना तो इस पानी को आपको निकाल के स्टोर करके फ्रिज में रख लेना। कोई भी रेमेडी में आप इसको यूज कर सकते हो, अपने बालों पे भी यूज कर सकते हो। मैंने पानी इसमें डाला है ना और ये चावल का आटा दोनों मिल के ना एक्स्ट्रा चमक आपके चेहरे पे लाते हैं, एक्स्ट्रा ग्लो लाते हैं, हर तरह की स्किन प्रॉब्लम को भी दूर करते हैं। डार्क स्पॉट हो, ब्राउन स्पॉट हो, वो सारी प्रॉब्लम दूर करते हैं। अब मैं यहाँ जो ऐड कर रही हूँ ये है दही, क्योंकि सर्दियों का मौसम, स्किन ड्राई ना हो, खिंची ना हो, क्योंकि चावल का आटा हमारी स्किन को tight करता है। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तो आपको यहाँ पे ग्लिसरीन भी ऐड करना होगा, क्योंकि चावल का आटा ना हमारी स्किन को tight करेगा और एक्स्ट्रा ऑयल को भी कम करता है, इसलिए आप ग्लिसरीन भी ऐड कर लेना। हनी चाहो तो हनी भी ऐड कर सकते हो, मगर दही ऐड कर लोगे तो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। दही ऐड करने से ये होता है, ये एक्स्ट्रा ग्लो लाता है हमारे चेहरे पे। दही हेल्थ के लिए अच्छा होता है, वैसे हमारी स्किन को हेल्दी बनाता है, चमक लाता है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसे फुल बॉडी पे आप लगा के देखो, जैसे ही आप इसे लगाओगे आपको तुरंत ही मिलेगा। आपकी स्किन इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, जैसे लगेगा कि आपकी स्किन पे ना एक पॉलिसी की गई है, इतनी चिकनी सी हो जाती है स्किन की, कुछ कहने को ही नहीं। तो चलो मैं लगा के दिखाती हूँ। सुबह सुबह मैं लगा रही हूँ, बस मैंने फेस वॉश किया है, कोई मेकअप नहीं है, ठीक है। अब लिप्स पे लिप बाम है, ठीक है, वो क्योंकि सर्दियों का मौसम है तो लिप्स पे हमेशा मैं लिप बाम लगाई रहती हूँ। तो इसे लेकर के, क्योंकि मैं स्क्रब का काम कर रही हूँ, वीक में आपको थ्री बार स्क्रब करना है। और इसे सर्कुलेशन मौसम जैसे आप स्क्रब करते हो, इससे आपकी सारी डेड सेल्स निकल जाएगी, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स भी निकल जाएगी। वीक में आपको थ्री बार से स्क्रब करना और डेली यूज करना चाहते हो तो face pack की तरह यूज करना, ठीक है। और इसे स्क्रब करने के बाद आपको एक मोटी लेयर लगा लेना, face pack की तरह लगा लेना है और इसे सूखने देना पंद्रह से बीस मिनट। तब तक आप सुबह का सारा काम कर सकते हो, जो भी आप सुबह काम करते हो। और जब ये सूख जाएगा तो हल्के हाथों से मसाज करके इसे निकाल देना है। नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन कर लेना है, फेस वॉश का यूज नहीं करना है। अगर आप चाहते हो ना कि आपके चेहरे पे और अच्छा रिजल्ट आए तो मैंने राइस फेस वॉश आप लोग के साथ होममेड शेयर किया है, उसे भी आप यूज़ करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। तो आपको मार्केट का कोई फेस वॉश सूट नहीं करता हो और आप चाहते हो आपकी स्किन वाइट ब्राइट होती है, face pack यूज कर लो। Homemade rice face wash का वीडियो का लिंक मैं शेयर कर दूंगी, आप उसको यूज करो। और पंद्रह दिन के अंदर, पंद्रह दिन के फर्स्ट डे ही ना आपके चेहरे पे एक एक्स्ट्रा निखार आएगा। सब आपसे पूछेंगे आप कौन सा फेस वॉश, कौन सी रेमेडी यूज कर रहे हो आजकल। तो ये देखो मेरा फेस और मेरे हाथ में कितना ज़्यादा फ़र्क नज़र आ रहा है, क्योंकि मैंने फेस पे लगाया था, हाथों पे लगाया नहीं था। तो ऐसे ही ना तुरंत ही आपके चेहरे पे एक निखार आने वाला है। चलती हूँ, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कमेंट शेयर तो बनता है यार। फिर मिलती है एक नए वीडियो के साथ। Okay, bye bye, see you.